Hey guys, welcome to Raj channel. Raj channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बहुत लोगों ने पूछा कि ये प्रिंटर्स वगैरह होता है, इंकजेट Printer स्पेशली, उसको क्लीनिंग करने का प्रोसीजर क्या है। तो बहुत ही सिंपल प्रोसीजर होता है, कोई ज़्यादा ये टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड पर्सन नहीं चाहिए। कोई भी सादा एक कपड़ा लेके आप लोग ऐसा नॉर्मली तो क्लीन कर ही सकते हो। जहाँ तक हाथ जाता है कपड़े से कर लीजिए, और जहाँ तक आपका हाथ नहीं पहुँचता है वहाँ पे एक आपको टेक्निक बताऊंगा मैं कि किस तरह से करना है, क्या करना है। ये कोई भी आपके घर में ब्लोअर या हेयर ड्रायर होगा तो आप उसको ले लीजिए, पावर को ऑफ कर देना मेन सप्लाई से। जैसे कि आप देख सकते हो मेरा Printer का पावर ऑफ है। तो इसको क्या करना है, आप मेरा तो ADF वाला Printer है ना, तो ऊपर से शीट्स वगैरह डालते हैं हम लोग प्रिंटिंग के लिए। तो इसके लिए हम लोग इसको उठाएंगे, ऐसा ब्लोअर को ऑन कर देंगे और उसको सादा ज़्यादा नहीं, मीडियम ब्लोइंग पे इसको ब्लो करेंगे। और अगर ज़्यादा कचरा होता है तो हाई स्पीड पे भी आप लोग ब्लोइंग दे सकते हो, इसमें एयर दे सकते हो। आपको अगर नीचे के इसमें भी एरिया में भी एयर देना है तो आप लोग दे सकते हो। अभी नेक्स्ट पार्ट जो होता है ये Printer के अंदर मारना, तो हम लोग इसको उठाएंगे, इसको लॉक करेंगे। जैसे कि आप अभी देख सकते हो मैंने Printer का अंदर का जो ये है उसको ब्लो करना है। यहाँ पे एक ध्यान रखना, ब्लोअर हीट नहीं होना चाहिए, कोल्ड ब्लो देना है आपको। तो अंदर उसको कोल्ड ब्लो देना है, हीट ब्लो नहीं देना है। तो हीट वाला ब्लो नहीं देना है, कोल्ड वाला ब्लो देना है। तो इसके लिए ठंडी हवा हम लोग मारेंगे स्लो मोड के अंदर। तो इतना ही प्रोसीजर होता है क्लीनिंग के लिए। ये आप इतना यूज़ कर लोगे तो आपका Printer जो है क्लीन रहेगा, ज़्यादा दिन वर्क करेगा। क्यों बोलते तो कोई भी अगर इंजेक्ट ले लो या कोई आपका दूसरा नॉर्मल Printer ले लो, अगर आप लोग उसको ठीक से मेंटेनेंस क्लीन नहीं रखते हो तो डस्ट के कारण भी वो ख़राब हो जाता है। कोई भी लैपटॉप ले लो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम ले लो या Printer ले लो, कुछ भी ले लो, डस्ट के कारण ही ज़्यादा तो इलेक्ट्रॉनिक्स ख़राब होते हैं। तो डस्ट नहीं आना है, सीधा कुछ नहीं। अभी मेरा तो Printer क्लीन है, क्यों बोलते मैं रेगुलरली ब्लोअर से यूज़ करके या हेयर ड्रायर लेके मैं क्लीन करते रहता हूँ, तो मेरा Printer फाइनली वर्क होता है। तो आप इस तरह से अगर आप ब्लो एयर से आप लोग ये करते हो तो Printer हमेशा चालू रहेगा। मत ध्यान रखना कभी भी मेन पावर ऑफ रखना है, ऑन रख के करना नहीं है। तो इतना करोगे तो आपका Printer मस्त वर्क करेगा। अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट करो, शेयर करो, लाइक करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.